दोस्तों, आज हमारे वीडियो का टॉपिक है कि पढ़ाई में मन नहीं लगता। तो सवाल है कि हमारा पढ़ाई में मन क्यों नहीं लगता। तो यदि बात करें मन की, तो हमारा मन कहाँ भागता है? जहाँ इसको मज़ा आता है। तो मज़ा इसको कहाँ आता है? फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, सोशल मीडिया पर, कुछ भी ऐसे करने में इसको मज़ा आता है। एग्जाम्पल के तौर पर यदि हमें दो फल दिए जाएं, एक हमें ज़्यादा पसंद है और एक हमें कम पसंद है। मानो कि एक आम है और दूसरा करेला है, तो हम पहले क्या खाना पसंद करेंगे? जवाब है आम खाना पसंद करेंगे। लेकिन हो सकता है कि करेला हमारे हेल्थ के लिए अच्छा है, लेकिन हमें करेला खाने में इंटरेस्ट नहीं है। यदि इंटरेस्ट की बात करें तो इंटरेस्ट लिया नहीं जाता, या तो इंटरेस्ट होता है या नहीं होता है। यदि हम करेले की बात करें तो इसमें हम इंटरेस्ट जितना मर्जी ले लें, लेकिन करेला तो कड़वा ही होता है। इसी तरह जब हमारा इंटरेस्ट पढ़ाई में नहीं होता है तो हमारा मन नहीं लगता है। तो इसका सल्यूशन क्या है? हम अपना मन पढ़ाई में कैसे लगाएं? तो ये जो पढ़ाई है उसको हमें कनेक्ट करना होगा ऐसे डिजायर से, ऐसे विजन से जो हम अपने लिए चाहते हैं। पढ़ाई को हमें फ्यूचर से कनेक्ट करना होगा, जैसा हम फ्यूचर चाहते हैं, और उस फ्यूचर को बार बार सोचते रहना होगा। यानी इसकी वजह से दो साल या चार साल के बाद हमारी लाइफ कैसी होगी, हमें एक विजन बोर्ड बनाना होगा। यानी कि दो साल या चार साल के बाद मेरे खुद की पैसे की गाड़ी होगी, मैं पढ़ाई करके और अच्छी नौकरी लेकर अपने माँ बाप के सपने को पूरा करूंगा। कब तक मैं अपने माँ बाप के पैसों पर पलूंगा? जो हम गाड़ी लेना चाहते हैं, घर लेना चाहते हैं, उसका फोटोग्राफ लगा सकते हैं। इसके अलावा हम जैसा फ्यूचर अपने और अपने परिवार के लिए चाहते हैं उसको हम लिख कर लगा सकते हैं। इसे हम विजन बोर्ड कहते हैं। और जितना हम उस विजन बोर्ड को देखते चले जाएंगे उतना ही हमारा पढ़ाई मन लगता चला जाएगा। प्रॉब्लम क्या है कि हमारी लाइफ में कोई विजन नहीं होता है, होता भी है तो कुछ सपने होते हैं, उसको भी हम प्रॉपर पेपर पर नहीं लिखते हैं जिससे कि वह बार बार हमें दिखाई दे। सपने को पूरा करने के लिए उसे रियलिटी में कन्वर्ट करना होता है। यानी हमारे जो भी सपने हैं उसकी हमने फोटोग्राफ निकाल ली। जैसी हम पाँच साल बाद लाइफ चाहते हैं और वैसी लाइफ जो लोग जी रहे हैं उसकी हमने फोटोग्राफ लगा ली। जो लोग हमारे इंस्पिरेशन हैं उनकी हमने फोटोग्राफ लगा ली। जैसी भी लाइफ हम चाहते हैं उसकी फोटोग्राफ हमने उस विजन बोर्ड में लगा दी। और बार बार हमें उस विजन बोर्ड को देखना होगा और उसके बारे में सोचना होगा और उसे पढ़ाई से कनेक्ट करना होगा। यानी कि यदि मैं पढ़ाई नहीं करूँगा तो ये सब सच नहीं होगा। दोस्तों, एक फैक्ट है कि यदि प्रेजेंट में हमें दर्द सहना है तो फ्यूचर में कोई बड़ा डिजायर होना चाहिए। तो दोस्तों, आपकी वीडियो कैसी लगी? वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।